और कल Mithun Chakrobarty भी शामिल हुए। Mithun Chakrobarty ने कहा कि मैं कोबरा हूं और जब मैं डसता हूं तो तुम्हारा फोटो बन जाएगा। पता नहीं कौन सा एक डायलॉग उन्होंने दिया, आप सुनिए वो क्या कह रहे हैं।
আমি একটা कोबरा, গোখরো। আমি জল ঢোড়াও নই, বেলে বড়াও নই, আমি জাত গোখরো। এক ছোবলে ছবি। এবার কিন্তু এটাই হবে। দাদার প্রতি ভরসা রাখবেন, আমার কথায় বিশ্বাস রাখবেন। দাদা কখনো মুখ ফিরিয়ে পালিয়ে যায়নি।
वैसे मिथुन दा, मैं आपका बहुत बड़ा फैन हूं बचपन से, मगर जब आपने कहा मैं कोबरा हूं, आपकी फिल्म में वैसे ये तस्वीर मैं देख रहा हूं आप कोबरा बने थे, फिल्म में कोबरा बनना एक अलग बात है, मगर असल जिंदगी में क्या आप वाकई कोबरा हैं? कोई और जानवर तो नहीं है आप? मैं क्यों बताता हूं, ये तस्वीर देखिए, यहां पर वो वामपंथियों के साथ चुनावी कैंपेनिंग कर रहे हैं। ये तस्वीर देखिए, Mamta Banerjee के सामने नाच रहे हैं। और तृणमूल Congress में तो राज्यसभा से सांसद थे, ये राज्यसभा ही नहीं पहुंचते थे। निस्तुला हेबार की ये खबर देखिए, 2016 में हिंदू की ये खबर है। यहां पर जो बाकी सांसद थे उन्होंने कहा ये आदमी संसद में आता ही नहीं, इसको इसकी सदस्यता खारिज की जाए। तो मैं BJP से समझना चाहता हूं कि ये जो Mithun Chakrobarty आपकी पार्टी में आके कौन सा कमाल कर लेंगे भाई, ये तो अपना काम ही नहीं करते थे। और जैसे मैंने कहा वामपंथी थे तो उनके साथ, तृणमूल उनके साथ, अब आपके साथ आ गए, तो आप कोबरा हैं या वो कौन सा एक जानवर होता है, कौन सा जानवर होता है वो, गिरगिट? नहीं नहीं नहीं, गिरगिट नहीं, गिरगिट नहीं, ऐसा थोड़ा मैं कह सकता हूं उस आदमी को जो मेरा चाइल्डहुड हीरो है। आप तो मेरे हीरो रहे हैं मिथुन दादा, मैं आपको गिरगिट नहीं बोल सकता। तो जो मैं कहने का कोशिश कर रहा हूं आपसे कि मिथुन दा पार्टी में आके क्या कमाल कर लेंगे। और अब ये खबर देखिए दोस्तों, ये खबर अपने आप में बहुत चिंतित करने वाली है। ये वैसे तो इस कचरा वेबसाइट को मैं सीरियसली नहीं लेता हूं, मगर ये BJP के ही दम से चलती है वेबसाइट। जिस दिन BJP की सरकार गई, ये और इसके तमाम पत्रकार जो है ना, पापा पापा करके दौड़ेंगे। ये देखिए, FIR registered against Mithun Chakraborty son Mahakshay and wife Yogita Bali alleging rape intimidation of an actress model. Op India के मुताबिक Mithun Chakrobarty के बेटे पर एक एक्ट्रेस मॉडल के साथ कथित तौर पर बलात्कार का और धमकाने का आरोप है। दादा, क्या ये कोई फैक्टर तो नहीं था आपकी BJP में शामिल होने को लेकर? मैं सोच रहा हूं, हो सकता है मैं गलत हूं, बिल्कुल गलत ही होऊंगा, ऐसा तो हो ही नहीं सकता। जैसे मैंने कहा ना, इस कचरा वेबसाइट को और इसके पत्रकारों को मैं गंभीरता से लेता नहीं हूं। <laughs> तो मैं जानना चाहता हूं ये खबर कहीं और आई है कि नहीं। मैं चाहूंगा कि मेरे दर्शक इस खबर को जो अन्य विश्वसनीय वेबसाइट्स हैं ढूंढें और कमेंट सेक्शन में उसका जिक्र करें।